Classroom activities to develop morality. अब हमें ये देखने की ज़रूरत है कि मोरालिटी को डेवलप करने के लिए स्कूल्स के अंदर कौन से मॉडल्स प्रेजेंट किए जाएं और किस तरीके से उनकी मोरालिटी को डेवलप किया जाए। क्या ऐसी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए क्लास के अंदर जिसको बच्चे देख के जो है वो मॉरल वैल्यूज़ और रूल्स और एथिक्स जो है उसको सीखने में इंटरेस्ट लें। तो उसमें जैसे teacher can use the following classroom activities to promote moral development. What are these? Telling and reading stories. Honestly speaking, stories के एंड पे जो मॉरल होता है हम बचपन से सुनते आए हैं। अब नाइट टाइम जो स्टोरीज़, बेड टाइम स्टोरीज़ होती थी जो कि माएँ सुनाती थी अपने बच्चों को, अगर आजकल का ट्रेंड देखें आप तो अब वो कम हो गया है। बच्चे जब वो स्टोरी सुनते थे उनके दिमाग में एक इमेज बनता था किस उस कैरेक्टर ने जिसने रॉन्ग किया होता था उसको फिर एंड पे मॉरल में जाके उसको नुकसान उठाना पड़ता था। ये चीज़ें बच्चे जो है मॉरलिटी ये उन स्टोरीज़ से बहुत ज़्यादा अच्छी तरह सीखते थे। अभी ये वाला ट्रेंड बहुत कम हो गया। अब अब हमने बच्चों को मोबाइल्स पकड़ा दिए हैं, बच्चे वहाँ से राइट एंड रॉन्ग जो मर्ज़ी देखें। तो bed time stories are good source to develop morality among students. अब यहाँ पे स्कूल्स uh, के अंदर भी बच्चों को लाइब्रेरी में लेके जाना चाहिए। बच्चे टीचर्स के साथ जाते हैं और वहाँ पे फिर स्टोरी बच्चे का जो लाइब्रेरी का पीरियड होता है उसमें टीचर बैठ के उनको वो वाली स्टोरी सुनाती है, जिस तरह के माएँ बेड टाइम स्टोरीज़ जो हैं बच्चों के साथ शेयर करती थी। अब यहाँ पे उन स्टोरीज़ के बाद भी मॉरल जो है वो डिस्कस किया जाता है। पहले एक आध स्टोरी का मॉरल टीचर बताती है, फिर वो बच्चों से पूछती है जी उसने ऐसा किया तो आपके ख्याल में उसकी क्या सज़ा होनी चाहिए, जो गलत कैरेक्टर है उसको क्या सज़ा होनी चाहिए, यानी बच्चों से भी उनका पर्सपेक्टिव पूछा जाता है। तो बच्चे फिर बताते हैं कि उसके साथ जो है मॉरली चूँकि उसने काम गलत किया है इसलिए उसकी ये सज़ा होनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। बच्चे बड़ी खुशी महसूस करते हैं कैरेक्टर्स को आ, के साथ अपने सेंटिमेंट्स को शेयर करने में। आगे जी आगे है जी learning and singing songs. Even teachers और स्कूल्स ऐसे सॉन्ग्स बच्चों को सुना गा गा के म्यूज़िक के साथ बताते हैं जिसमें जो है वो कोई कैरेक्टर फेस करता है नेगेटिविटी, जब वो कोई गलत काम करता है तो बच्चे उन पोइम्स को, उन सॉन्ग्स को गाने में बहुत खुशी महसूस करते हैं और ग्रेजुअली वो लर्न भी करते हैं कि किस तरह से एक मॉरल रूल जो है वो ब्रेक हुआ और किस वजह से वो गिर गया बच्चा या उसमें कैरेक्टर को नुकसान हुआ। तो ये दूसरा एक तरीका है मॉरलिटी का। फिर रोल प्लेइंग अ स्टोरी, किसी भी स्टोरी को किसी भी आ, के बच्चों को कैरेक्टर बनाएं, ये बनेगा जी विलन उसमें है, ये हीरो है, ये मलका है, ये बादशाह है और ये जो है ये वो वाला कैरेक्टर है जिसने बादशाह को धोखा दिया था। तो इस तरह की चीज़ों के साथ भी बच्चों में हम मॉरल रूल्स जो हैं वो डेवलप कर सकते हैं और ये कैरेक्टर्स बच्चे अडॉप्ट करते हैं। फिर वो जो नेगेटिव कैरेक्टर होता है वो कोई बच्चा बनना नहीं चाहता, क्योंकि इसका मतलब यह है कि उनके अंदर फिर राइट एंड रॉन्ग की सेंस आ गई है और वो रॉन्ग कैरेक्टर को जो डिसलाइक करते हैं और राइट कैरेक्टर्स बनने में खुशी महसूस करते हैं।
यही सेंस हम बच्चों में पैदा करना चाहते हैं कि उन्हें पता चल जाए कि रॉन्ग कैरेक्टर को सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती। तो जब आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, आप बनना नहीं चाहते, तो इसका मतलब है ज़िंदगी में भी आपको उसको, उस कैरेक्टर को नहीं बनना चाहिए। तो स्टोरीज़ और उसको रोल प्ले करना ये बहुत बड़ी एक्सरसाइज है बच्चों के लिए मॉरलिटी को डेवलप करने के लिए। तो ये एक्टिविटीज़ स्कूल्स के अंदर बच्चों के साथ जो है वो ज़रूर उनको होनी चाहिए, इंक्लूडिंग स्टडीज़। कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए हमें इनफॉर्मली जो है बच्चों में ये चीज़ें पैदा करने के लिए स्टोरीज़ सुनानी चाहिए, सॉन्ग्स की सूरत में, चाहे चाहे उनके साथ बैठ के डिस्कशन करें आप उनके साथ, एक उनका जो अपने लाइब्रेरी पीरियड ज़रूर होना चाहिए। और उसके बाद value of hard work, truth, empathy, teacher can use role playing in classroom. Empathy एक बड़ी, बहुत बड़ी एक ट्रेट है जो कि हमारे अंदर होनी चाहिए। एम्पैथी का मतलब ये है कि हम दूसरों की मिजरीज़ को खुद फील करें। एक टीचर कहे कि अगर आप इस कैरेक्टर की जगह पे होते तो आप कैसा फील करते, तो बच्चे फिर अपने आप को देखते हैं कि नहीं नहीं, हाँ, हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि इसके साथ बुरा होना चाहिए, बल्कि अगर हम इसकी जगह पे होते तो हमारे साथ भी, हम भी ऐसा ही करते, हम भी इतना ही ज़्यादा भूख महसूस करते जिस तरह उसने भूख की वजह से जो है चीज़ उठा ली। अगर हम भूखे हों और हमें इस तरह से कोई इतनी सारी चीज़ें सामने नज़र आ रही हैं तो हम क्या करेंगे उस टाइम पे? हम अपने आप को जो है वो रोक लेंगे या चुपके से एक चीज़ उठा के खा लेंगे? ये छोटे छोटे क्वेश्चन आंसर्स डिस्कशन के दौरान, स्टोरी सुनाने के दौरान टीचर को बच्चों के साथ ज़रूर करने चाहिए और बच्चों से उनका पर्सपेक्टिव लेना चाहिए। तब आपको पता चलता है बच्चे क्या सोचते हैं, बच्चे जो हैं वो आ, उनके अंदर मॉरलिटी जो है वो कितनी कम है। और साथ साथ बच्चों को गाइड करें कि नहीं, आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, ये कि देखें अगर ऐसा होगा तो फिर ऐसा होगा, आपके साथ भी ऐसे ही जो है कल को पेश आएगी ये चीज़ कि अगर आप सिग्नल तोड़ेंगे तो सिग्नल तोड़ने के बाद आप भाग जाएंगे तो कैमरे में ने अगर आपको नहीं देखा तो नेक्स्ट टाइम जो है वो आपको देख के आपके बाकी लोग जो हैं वो भी इसी तरह करेंगे, तो किसी दिन तो आप पकड़ में आ जाएंगे। तो सिर्फ पकड़ के खौफ से ट्रैफिक रूल्स को फॉलो नहीं करना, बल्कि अच्छा एक सिटीज़न होने की वजह से, जिसकी वजह से आप हर जगह पे अच्छे जाने जाएं, आपने सिग्नल्स को फॉलो करना है। बच्चे देखते हैं गाड़ी चलाते हुए भी अपने पेरेंट्स को ऑब्जर्व करते हैं, वो किस तरह से रूल्स को फॉलो करते हैं, बच्चे उन रूल्स को लर्न करते हैं। अगर अब्बा जी बहुत जल्दी में हैं तो वो फ़ौरन से सिग्नल जो है वो साइड पे होके देखेंगे कि कोई खड़ा है कि या नहीं खड़ा, वार्डन झन धन करके गाड़ी बढ़ा लेंगे। तो आपको लगता नहीं है कि स्कूल पहुंचाने के चक्कर में बच्चे को जल्दी, आप बच्चे के साथ कैरेक्टर बिल्डिंग ख़राब कर रहे हैं। आपने जल्दी स्कूल बच्चे को पहुंचाना क्योंकि वो लेट हो रहा है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि आप तमाम जो डिसिप्लिन के रूल्स हैं वो सारे तोड़ दें। यही मैं बात कर रही थी कि एब्सोल्यूटिज़म होनी चाहिए कि चाहे आप लेट हो रहे हैं लेकिन आप उसकी वजह से सिग्नल को तोड़ना और उसके अलावा बाकी रूल्स, लोगों को मारते और अब्यूज़ करते हुए गुजर रहे हैं और कभी इससे लड़ रहे हैं कभी इससे लड़ रहे हैं, you can not do that. Stress stress comes when stress comes, जब आपकी।
हाई डिमांड्स होती हैं और रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं। कम टाइम है लेकिन पहुंचना जल्दी है, तो जिसकी वजह से आपके सारे ये मसाइल गड़बड़ हुए हैं। तो होना ये चाहिए कि इस मौके पे आपने बच्चे को पेशेंस सिखाना है। आपने कहना है कोई बात नहीं, हम लेट हो रहे हैं, लेकिन ये है कि हम रूल्स को नहीं तोड़ेंगे। ये बड़ा लम्हा है, यकीन कीजिए, बच्चों को एक चीज़ मॉडल करके दिखाने का और उन्हें रूल्स के बारे में समझाने का कि चाहे कुछ भी हो, आप घर से जल्दी निकलेंगे, जल्दी सो के उठेंगे, तो फिर आपकी टाइम मैनेजमेंट जो है वो बेहतरीन होगी। ये चीज़ें बच्चे को आप सिखाइए छोटी छोटी लॉजिक्स के साथ, छोटे छोटे पॉइंट्स के साथ, कि आपको रूल्स का को फॉलो करना वाला होना चाहिए, रूल्स को तोड़ने वाला नहीं होना चाहिए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हम बज़ाहिर तो नज़र नहीं आ रही होती, लेकिन इनडायरेक्टली बच्चे जो हैं वो आपसे लर्न कर रहे होते हैं। तो so that's why the value of hard work, truth, empathy लफ्ज़ लिखे हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन इन लफ्ज़ों की इंपॉर्टेंस कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि पेरेंट्स को जो है वो अपने बच्चों को इस तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली बच्चों को सिखानी चाहिए और बच्चे को फिर अप्रिशिएट करना चाहिए इन वैल्यूज़ को फॉलो करने के बाद, जब वो कहे कि आज मैंने ये किया है, आज मैंने हेल्प की है किसी की, आज मेरे पास इतने पैसे कम थे, मुझे भूख तो लग रही थी, लेकिन मैंने देखा कि वो दूसरा बच्चा बेचारा ज़्यादा भूखा था तो मैंने उसकी हेल्प कर दी। That is called empathy. तो you should appreciate your child कि आपने आज बहुत अच्छा काम किया, कोई बात नहीं, आप घर आके आपने खाना खा लिया है, but you did well, you did wonderful, I am very happy. So it will you know give the strength to the child to follow all these rules in future.